नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel bhartiya currency पर, जहां दी जाती है पुराने नोट व सिक्कों की सही जानकारी। मैं हूं आपका दोस्त mahesh prajapat. दोस्तों, आज ish vedeo में बात करने वाले हैं एक रुपये के एक कीमती सिक्के के बारे में। आप जो ये सिक्का मेरे हाथ में देख रहे हैं, इसी डिज़ाइन में एक सिक्का आता है जिसकी कीमत कई हज़ारों में जाती है। हो सकता है ऐसा सिक्का आपके पास हो, जानकारी ना होने के कारण आपके हाथ से निकल गया हो, और ये सिक्का अभी भी आसानी से मार्केट में देखने को मिलते हैं। इस एक रुपये के सिक्के की पूरी जानकारी के लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा ताकि आपको इस एक रुपये के सिक्के की पूरी जानकारी मिल सके। इसलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिल सके और सबसे पहले आप हमारा वीडियो देख सकें। दोस्तों, सबसे पहले इस एक रुपये के सिक्के के बारे में जान लेते हैं। ये सिक्के 2007 से 2011 तक Nirtya Mudra की theem पर भारत के चारों ही मिनटों में बने हैं। इन सिक्कों का जो मेटल होता है वो फेरेटिक स्टेनलेस स्टील होता है। इन सिक्कों का जो वजन है वो चार पॉइंट पिचासी ग्राम के आसपास है। डायमीटर इन सिक्कों का 25 एम एम और शेप सर्कुलर होता है। आप जो ये Coin book देख रहे हैं, ये Coin book 2024 की है। एक बार देख लीजिए Coin book में कौन सा सिक्का scare है और कौन सा कॉमन है। दोस्तों, 2007 में ये सिक्के तीन मिनटों में बने थे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिसमें कलकत्ता और नोएडा का कॉमन है, वहीं hyedrabaad mint का scare है और इसकी कीमत एक्स्ट्रा फाइन में पंद्रह रुपये और यूएनसी कंडीशन में पचास रुपये बता रखी है Coin book में। जबकि एक्चुअल में इस सिक्के की जो मार्केट value है यूएनसी कंडीशन में एक सौ पचास रुपये से लेकर दो सौ रुपये के मध्य चल रही है। वहीं 2008 के सिक्कों की बात करें तो सभी सिक्के कॉमन दिखाए गए हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा मिंट के सिक्के। अगर बात करें 2009 के सिक्कों की तो 2009 में भी ये सिक्के चारों ही मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा मिंट में, और चारों ही सिक्के कॉमन है। वहीं 2010 में ये सिक्के चारों ही मिनटों में बने हैं, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, और चारों ही सिक्के कॉमन है। बात करें 2011 की तो 2011 में ये सिक्के तीन मिनटों में बने हैं, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, जिसमें कलकत्ता मिंट का सिक्का scare दिखाया गया है, जिसकी कीमत भी बीस रुपये बता रखी है और सिक्कों की तरह, और हैदराबाद और नोएडा मिंट के सिक्के भी कॉमन है।
अब जान लेते हैं उस कीमती सिक्के के बारे में। वो सिक्का है 2008 के कलकत्ता मिंट का Mule coin. इस Mule coin पर मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी, लेकिन उस समय इस Mule coin की कीमत कुछ और थी, आज कुछ और है। सबसे पहले Mule coin के बारे में जान लेते हैं। Mule coin बनते कैसे हैं? Mule coin बनते हैं किसी गलती से, जब एक सिक्के के ओवर्स भाग का उपयोग गलती से किसी दूसरे सिक्के के ऊपर कर लिया जाता है तो उस सिक्के को Mule coin कहते हैं। आप मेरे हाथ में एक रुपये का सिक्का और पाँच रुपये का सिक्का देख रहे हैं। इस एक रुपये के सिक्के में कुछ ऐसा हुआ था, इस पाँच रुपये के सिक्के के ओवर्स भाग इस एक रुपये के सिक्के के ओवर्स भाग पर उपयोग कर लिया गया था, जिस कारण ये एक रुपये का सिक्का Mule coin बन गया। आप अगर इस Mule coin को ध्यान से देखते हैं तो 2 mm का रिम बॉर्डर पर डिफरेंस नज़र आता है। 2 mm का डिफरेंस इसलिए नज़र आता है क्योंकि एक रुपये के सिक्के का जो डायमीटर है वो है 25 mm, जबकि पाँच रुपये के सिक्के का जो डायमीटर है वो है तेईस एम एम। जब पाँच रुपये के सिक्के के डाई का ओवर्स भाग इस एक रुपये के सिक्के के डाई के ऊपर उपयोग हुआ तो 2 mm का डिफरेंस नज़र आता है एक रुपये के Mule coin में। इस Mule coin की पहचान आप Mule coin के रिम बॉर्डर से कर सकते हैं, जहां पर आपको 2 mm का गैप नज़र आता है। अब बात करते हैं इस सिक्के की कीमत की, तो फाइन कंडीशन में इस सिक्के की कीमत तीन हज़ार रुपये तक जाती है। वहीं अगर यूएनसी कंडीशन का हुआ तो इस सिक्के की कीमत पंद्रह हज़ार से लेकर बीस हज़ार रुपये तक हो सकती है। दोस्तों, ये सिक्का काफ़ी रेयर है, आसानी से ये सिक्का देखने को भी नहीं मिलता है। अगर आपके पास भी ऐसे अंगूठे वाला एक रुपये का सिक्का है 2008 के कलकत्ता मिंट का, और इस सिक्के के सिक्के पर 2 mm का रिम बॉर्डर नज़र आता है, तो आप ऐसे सिक्कों को आसानी से बेच सकते हैं। सबसे बेस्ट प्लेस है कॉइन एग्जीबिशन। कॉइन एग्जीबिशन में जाकर आप इस सिक्के को बेच सकते हैं। अगर आपका सिक्का सच में Mule coin है तो ये सच में सेल हो जाएगा। दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपके पास भी ऐसे सिक्के हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।